ये CMF Watch Pro Nothing की तरफ से एक वोच जो आपको 3000 रूपे के असपास मिल जाती है आज की उड़ों मेंसी के बारें बात करेंगे क्या आपको 3000 रूपे खर्च करके इसको खरीदना चाहिए बोक्स का डेजन काफी मस्त यहां पे नोने निकाला हुए बहुत ही छोड़ा सा है आपको बोक्स मिल जाता है और अगर आपको इसकी अन्बोक्सिंग देखनी है तो ओल लेडी हमने अपने इंस्टाग्राम पे डाली हुई है जाके आप देख सकते हो तो वैसे अगर आप ये वाला चेहरा पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी क्योंकि स्ट्राइब का अमेजिंग कर्णेंट इस चैनल पे मिलता रहेगा चुगा अचली वीडियो के शुरुबात कर लेते हैं बात के लिए इसके बिल्डेन डिजाइन से तो वोच का डिजाइन काफी मस्त यहाँ पे निकल के आता है अगर इसके साइड्स की बात कर तो यहाँ पे आपको ग्लोसी फिनिश देखने को मिलने वाला है हलागि यह पुली प्लास्टिक बिल्ड के साथ नहीं आती है जो फ् बात कर तो यह भी काफी अच्छी यहाँ पे आपको पहनने वाला है तो डेफिनिटली आपको पसीने का सामना करना पड़ेगा डिस्प्ले की बात करें तो 1.96 इंच की यहाँ पे आपको डिस्प्ले मिल जाती है अमुले डिस्प्ले होने वाली है 600 इंच की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है आउट्डोर में थोड़े से दिक्कत आपको डेफिनिटली होने वाली है इसमें आपको ओल्वेज ओन डिस्प बोड भी दिया हुआ है अगर आप इससे activity को शुरू करना चाहते हैं तो directly आप कर सकते हैं कोई भी परेशानी आपको नहीं होने वाली है और मैंने एक छोड़ा सा workout यहां पे इसमें शुरू करा था तो मैंने इसको पहन लिया और मैं निकल पड़ा एक छोटी सी walk पे इसको प अपनी apple watch series 8 भी पहनी हुई थी और exactly same reading मुझे अपनी apple watch में भी मिल रही थी तो अगर accuracy की बात करें तो काफी accurate यह आपकी activity को track करता है और जैसे ही आप watch को right की तरफ swipe करते हैं तो activity का option मिल जाता है जहां पे आपको पूरे दिन के सारी activity दिखने वाली कि कि कितने आपने steps लि के app में अभी app के बारे में बात करने वाल है तो यहां पे आपको पूरे दिन का heart rate data मिल जाएगा साथ मैं अगर दूसरी तरफ swipe करते हैं तो यहां पे आपको weather की information मिल जाएगी जो कि आप app के through अपनी location को set कर सकते हैं थोड़ा और swipe करेंगे तो यहां पे आपको sleep monitoring का feature मिल ज जाता है डारेक्ली आप इससे call को भी इस कर सकते हैं अगर आपके phone पर call आ रही है तो इससे आप receive करके डारेक्ली इससे बात कर सकते हैं आपको phone को pocket से निकालने की ज़रत नहीं है अगर इसके sensors की बात कर तो heart rate sensor काफी accurate है मैंने अपने apple watch series 8 के साथ comparison करा और आप देख सकते ह almost similar है दोनों ही watch में आपको similar reading या पर आपको देखने को मिल जाती है दो तीन BPM का यहाँ पर difference मिलने वाला है और इसमें आपको SPO2 sensor भी मिल जाता है अगर उसकी भी accuracy की बात करें तो काफी accurate यहाँ पर आपको SPO2 sensor मिल जाता है और दोनों में आप देख सकते है 99% मेरा oxygen level आया साथ में यहाँ पर इस वाली watch में आपको stress monitoring का feature भी मिल जाता है जो कि आपको apple watch में भी नहीं मिलने वाला है वो आपको इसमें मिल जाता है और वो भी काफी अच्छे से आपके stress level को measure कर देता है और इसके sensor को मैंने test करा दूसरे object पर मैंने इसको लगा के देखा देखा कि इ काफी accurate है और बहुत अच्छे से काम करते हैं अब की बात करते हैं आपको सारी एक्सराइज वागेरा का data मिल जाएगा sleep data यहाँ पर आपको blood oxygen का data भी मिल जाएगा अगर आपने app से sp02 को भी on कर रखा है तो पूरे दिन आपकी sp02 measure करता रहेगा और वहाँ पर आपको एक graph type का मिल जाएगा activity की बात करते हो एप से directly कोई भी activity आप शुरू कर सकते हैं वो option भी आप आपको मिल जाते हैं अगर नीचे इक तरफ watch वाले option पर आते तो यहाँ पर मिल जाते हैं और यहाँ पर धेर वोच फेस मिल जाएंगे जिनको आप डाउनलोड होने में कम से कम तीस सेकिंड का टाइम लग जाता है यहाँ पर आपको sports mode मिल जाते हैं बहुत सारे sports mode इसमें आपको मिलने वाले जो भी आप एडिया फिर रिमूब करना चाहते हैं तो वह आपको notification चाहिए और किसकी नहीं चाहिए यहाँ पर आपको call reminder को option मिल जाएगा अगर आपके phone पर पहले से call आये और आप चाहते हैं कि थोड़ी देर बाद आपको reminder आ जाए तो आपकी watch पर वो reminder भी आ जाएगा अगर आप health monitor में आते हैं तो यहाँ से आप continuous heart rate को on and off कर सकते alarm का option में यहाँ आप आपको मिल जाता है डिरेक्टले आप वोच पर alarm वगरा से अट करना चाहो तो वो आप सब चीजे इसकी app से कर सकते हैं एप का UI काफी easy है तो अगर आप इस वाली watch pro को CMF watch application से pair करना चाहते हैं तो बहुती easily कर सकते हैं वो सब चीज़े तो ठीक है लेकि इसमें आपको battery life काफी अच्छा मिलने वाला है वैसे तो company 13 दिन का claim करती है कि 13 दिन का battery life इसमें आपको मिल जाएगा लेकिन मैंने इसके सारे sensor on रखे थे और मुझे 7-8 दिन का battery backup इसमें मिला है मैं काफी time से इसको use कर रहा हूँ अगर charging speed की बात करें तो हाँ इसकी charging speed आपको मिल जाती है एक तो यह orange color का आता है हमारे पास इसका black variant भी है और एक आपको gray variant भी इसका मिल जाता है pricing की बात करतो अभी sale पे 3000 रुपे की मिल जाती है वैसे regular price आपको इसका 3500 रुपे के असपास मिल जाता है flip card पे तो क्या उस price point पे आपको इस वाली watch को खरीडना च देख रहे हैं तो आप cmf watch pro ले लिग जी और आपको regret नहीं होने वाला है सिर्फ मुझे इसमें एक कमी लेगी वह है इसकी charging speed charging speed बहुत जादा slow है इसको fully charge होने में कम से कम 4 गंटे का वक्त लगने वाला है अगर आप उस चीज को compromise कर सकते हैं तो definitely यह वाली watch को आप buy कर सकते और आपको कैसी लेगी यह वाली watch वह आप comment section में definitely बताएगा यही ता इस वीडियो में कैसी लेगी वीडियो comment section में जरू बताएगा अच्छली कि तो like करते हैं चैनल पर पहली बार है तो चैनल को subscribe कर लेजी क्योंकि subscribe का amazing content आपको इस चैनल पर मिलत रहेगा मिलते एक लिए सब्सक्राइब तब तक के लिए है इस्टे होगे बाएं बी सेफ